फिल्म की शुरुवात होती है एक स्कूल को दिखाने सी, जहां एक क्लास में डिटेक्टिव पोश्टाश करने आते हैं, क्योंगी अचानक स्कूल से एक लड़की गाईब हो गई थी, डिटेक्टिव सबसे पूछते हैं कि वो लड़की कहां गई, किसी को पता है, पर कोई भ भी थी, दोनों पढ़ाई में बहुत अच्छी होती हैं, यह स्कूलर्शिप हासिल करना चाती हैं, ताकि आगी भी अच्छी से कॉलिज में बढ़ सकें, लास्ट मोने की बात एडन एक लड़के की पास जाती है, जिसका नाम श्राउट था, वो अपने दों दोस्तों के है कि मेरे डैड बहुत ही मसरूफ रहती हैं, उनके पास टाइम ही नहीं होता, इसलिए वो तुम्हें नहीं मिलेंगी, उसकी बार डालकर इडन श्राउट से पुछती है क्या आजरा तुमारे घर में पार्टी है, श्राउट जवाब देता है कि हाँ, मेरे मॉम डैड घर प पार्टी में जाने वाले, रात होती ही इडन पार्टी के लिए तैयार हो गई, जहां उसकी डैड गाड़ी में उसे छोडने जा रहे थी, रास्ते में ये लोग इडन की दोस्त को भी ने लीती हैं, पिर इडन की डैड श्राउट की घर इनी छोड़ कर चले गई, दोनों ल इडन अपनी दोस्त को श्राउट की दोस्त की पास बेचती है, ताकि वो इडन की पीछे ना आ जाए, तब उसकी दोस्त, श्राउट की दोस्त को अपनी बातों में उलज़ा कर शिराप पीने के लिए ले जाती है, और जब श्राउट अकेला था, तब मोके का फाइदा उठा जोर जोर से वो बोलने लगी, सब को कहिती है कि बताओ, आखिर ऐसी कैसी मेरी बहन अचाना गाइब हो सकती है, ये देकर सब लोग गाइब बढ़की की बहन की पास गए, उसे शान करनी रखती है, अब श्रावट को मतासिर करने के लिए इडन कहती है, बिचारी काफी परेश सिल्वर का दिल हमेशे अपने पास रखा करती थी, इसे देकर मुझे उसकी बहुत याद आ रही है, ना जाने वो कहां होगी, ये कहकर वो जिजबाती हो गई, और ज्यादर होने लगती है, पिर गाड़ी से उतर कर अपने घर चिली गई, जिबकि एडन वापिस पार्टी म आ जाती है, शिरावट उसे घर के अंदर लाकर पूरा घर दिखानी लगा, अपनी फेमली की सारे मेंबर्स की तस्वीरें भी दिखाता है, पिर ये बताता है कि मेरी फेमली बहुत अमीर, साथ ही वहाँ पड़े काफी पुराने वक्त के हतियार, ओजार बगेरा भी दिखा जाता है, ये बताते हुए कि मेरी फेमली के बहुत सारी लोग शिकारी भी थी, जिसके बाद ये दोनों एक गेम खेलनी के लिए आगी बढ़े, ये तब यहाँ एडन की दोस्त भी आ गई, जिसने वो ज़दा शिराव पीनी थी, उसे इतना नशा चड़ा हुआ था कि वो बहुत ज़दा नशा नहीं रहा था, उसके चीरे को देकर लग रहा था, जैसे उसने बहुत बड़ी कोई गलती कर दी है, और ये सब करके वो अपने गलती का पश्तावा कर रहा है, इडन नीची आकर शिरावट से पूछती है कि अगर मैं ये गेम जीत गई, तो क्या पिर पर तस्वीर बनाने का शोग था, तो वो उसकी भी तस्वीर बनाने की कोशिश करता है, लेकिन तब ही यहां इडन आ गई, इसलिए हर्ट बड़ी में श्रावट का दोस्ट फोन को वहें गिरा देता है, इडन को उसे यहां देखकर घुसा आया, इसलिए वो उसे यहां से दर्वाजे को बन कर लेती है, बाहिर आकर श्रावट की दोस्त को एहसास हुआ कि मुझसे कितनी बड़ी गंती हो गई है, इडन को उसका मुबाइल मिल गया, इसलिए वो वीडियो चेक करनी रखती है, कि कही इसने मेरी दोस्त की वीडियो तो नहीं बना ली, उसे गाइब कोई लड़की की वीडियो मिली, इडन को पता चला कि जिसनों लड़की गाइब हुई थी, इन तीनों दोस्तों के साथ थी, वो वीडियो को चला कर देखने का सूचती है कि आखिर उस दिन इन लोगों ने लड़की की साथ क्या किया होगा, लेकिन तबी मुबाइल की पर आई, दर्वाजी को खट-कटा नहीं लगते है, इडन थोड़ा से दर्वाज़ा खूलती है, तब श्राउड उसी कहता है, मेरा दोस्त अपना फोन अंदर ही भूल गया है, तो जरब वो तो दे दो, जिस पर इडन कहती है कि अंदर मुझे तो कोई फोन नहीं मिला, जो कहकर वो जल्दी सी दर्वाज़ा बर्न करके लॉक्ट कर लीती है, अंदर से ही उन लोगों को बताती है कि मेरी तुम लोगों की वीडियो से पॉन में देख लिए, जो सुनकर श्राउड और उसकी दोलों दोस्त काफ़ी डर जाती, तो श्राउड उसे पूछता है, किसी भी सूरत दर्वाज़ा खोलने को तयार नहीं होती, थोड़ा सोचने की बाद उनके सामने शर्ट रख देती है, कि तुम ऐसा करो, मुझे इस फोन का चार्जर दे दो, मैं पूरी वीडियोस देखना चाहती हूँ, जिसके बाद मैं वादा करती हूँ, कि दर्वाज़ लगाने लगती है, पर कोई भी उसकी आवाज सुने नहीं पाता, इडन सूच दिये कि वो तिनों भी बागी लोगों के साथ बाहर चले गई होंगे, तब यूँ उसे याद आता है कि पार्टी में एक लड़की के पास चार्जर था, इसलिए वो चुपके से नीचे जाती ह चार्जर लेने, चार्जर उसे मिल भी गया, लेकिन इससे पहले उसे लेकर वापिस आती, शुराउट का दोस्त उसे पकड़ लेता है, पर क्योंकि एडन काफी बहादूर थी तो खुद को बचाने के लिए वो लेडने लगी, नाक पर मुका मारती है, जिससे वो नीचे ग आकर वापिस कमरे में आ जाती है, उसे पता था कि वो तीनों दर्वाजा तोड़कर अंदर आने की कोशिश करेंगी, इसलिए दर्वाजे के सामने अलमारी को लगा देती है, शुराउट अपने दोस्त को कहता है कि तुम सीड़ी उठा कर बाहर लेकर जाओ, उसके जरीए बहुत शुराब पी हुई थी, तो उल्टी करने वो वाश्रों में जाती है, लेकिन तबी खिड़की के बाहर वो शुराउट की दोस्त को देखती है, जो उसे खिड़की खोलने का कहता है, अब क्यूंकि एड़न की दोस्त हर चीज से अंजान थी, इसलिए वो ये समझ ले था कि आखिर यहाँ पर चल किया रहा है, और वो ऐसा क्यों के रहा है, और अब शुराउट कर दोस्त अंदर जाकर इड़न को कहता है कि चुक चाप मेरा फोन मुझे वापिस देदो, लेकिन बिना सोची इड़न कुरसी उठाकर उसे दे मारती है, कुरसी तोड़की, जिसक और वो भी होश हो जाता है, जिसके बाद दोनों उसे बातरूमे ने जाकर बान दीती है, और अब उसे इन्होंने बंदी बना लिया था, उसके साथ ये दोनों भी बातरूमे ही बंद जाती है, इससे भेच राओड दरवाजे को तोड़कर जहसी कैसी अंदर आ जाता है, उ फोन में अपनी बेटी एडन को ढूरती है लेकिन वो कई भी नी मिलती। श्राउड की दोस्त को जिब होश आई तो एडन उसी बार टप में बिठा देती है और पानी में ड्रायर रखने लगती है ताकि उसे करंट लगे। ये देख श्राउड का दोस्त रोने लगा अपनी जान की भीक मांगता है पुछने लगा कि तुम आखिर ये क्यों कर रही हो तुम्हें क्या चाहिए। इडन के ये बाहर कमरे में फोन है और तुम्हारा दोस्त श्राउड भी अंदर आ चुका है उसे कहो कि वो तुम्हारा फोन मुझे दे दे ताकि मैं पुलीस और अपनी खीमिल फ्रेंड को सीड़ी की जिरिये ऊपर जाने का कहिता है ताकि वो अपनी दोस्त को बच जा सकी साथी इडन और उसकी दोस्त को मार दी खुद श्राउड पूरे घर की लाइट्स बंद कर दीता है ताकि वो उसकी दोस्त को करंट ना लगा सकी बाहे श्राउड की दोस शिड़ी पर चुड़की ओपर जानी लगी हाथ ने उसने चाकू भी पकड़ा हुआ था ताकि वो इडन और उसकी दोस्त को मार सकी वो खिड़की पर आकर इडन की दोस्त का हाथ पकड़ लेती है लेकिन अपना हाथ छुड़ा कर वो उसे ही धक्का दे देती है ऐसा होने से वो नीचे गिर गई और चाकू उसकी पेट में ही लग जाता है वो काफी जखमी हो गई तीजी सी उसका खून निकलने लगा ये देकर दोनों दोस्ते काफी घब रा गई और अब इडन सीड़ी की जरीए नीचे श्रावट की दोस्त की पास आती है ताकि उसका फोन ले सके फोन उसने ले भी लिया श्रावट की दोस्त जो तड़प रही थी इडन से कहती है ये प्लीज मेरी मदद करो मैं बहुत सखमी हूँ मुझे इससरा छोड़ के मत जाना हूँ लेकिन इडन उसकी कोई भी बात ना सुनकर सीड़ी पर चड़ गई फिर से ओपर जाने के लिए इतने ही देर में या श्रावट भी आ गया वो श्रावट को अटा देता है लेकिन तक तक एडन किड़की तक पहुँच के थी और अब जब वो अंदर जाने लगी फोन उसके हाल से छूटकर नीची गिर जाता है पर वो खुद सही सलामत अंदर आ जाती है श्रावट अपने जखमी दोस्तों कीच कर अंदर लेकर आया दीखता है कि उसको बहुत सारा खून नहीं चुका है उसकी दोस्त कहती है प्लीस मजे हॉस्पिटर ले जाओ और नहीं मर जाओंगी लेकिन श्रावट ऐसा नहीं करता क्योंकि अगर वो इसे हॉस्पिटर ले गया तो खुद भी पकड़ा जा सकता था तो उसे ऐसी मरने के लिए छोड़कर उपर जाने लगता है इडन अब अपनी दोस्त को सारी बात बता देती है कि आकर यहाँ पर क्या चल रहा है जो सुनकर उसकी दोस कहती है देखो हमें इन से या किसी से कोई लिना देना नहीं है वो हमारी तरफ से जो मर्जी करें हमें उनका फोन वापिस कर देना चाहिए तक ही हम भी यहां से चले जाएं पर जब इडन ने ऐसा करने से मना कर दिया तो वो उल्टा इडन से ही लड़ने लगी उससे फोन चीनने की कोशिश करती है इसे बेचपों घर के बाहर इडन की डेट की आवास सुनती है जो कि अपनी बेटी को ढूलते हुए यहां भी आ गए थी उनकी आवास सुनकर इडन बाहिर आई अपनी डेट से पुछती है कि आप यहां पर क्या कर रही है डेट इससे पहले वो कोई जवाब देती, पीछी से श्रावड आकर उन पर हमला कर दीता है, जिससे उन्हें थोड़ी बहुत चोट लग जाती है, श्रावड ने हाथ में कुलहाड़े पकड़ी हुई थी, वो इडन को कहता है कि मेरी दोस्त का फोन मुझे दे दो, वरना मैं कुलहा उठाता है इडन के डैड की जान लेने के लिए, लेकिन ठीक वक्त पर श्रावड के डैड वहाँ आ गई, अपने बेटे के हाथ में कुलहाड़े दे कर पोच्छती है, कि ये सब क्या है, आखिर यहाँ पर क्या चल रहा है, सारे सुरते हाल दे कर वो हिराम रह जाते है कि त सारी बात बता दीती है, जो सुनकर उसकी मॉम डैड अपने बेटे की हरकत पर काफी एरानों परेशान रह जाती है, और अब जब वो एक कमरे में गई तो देखती है, कि श्रावड की फीमिल फ्रेंड मारी जा चुकी है, जो देखकर श्रावड को बहुत दुख हुआ, वो आप लोग पुलिस को कुछ नहीं बताएंगी, तो मैं दोनों लड़कियों को स्कॉलरशिप दे दूगा, जबकि एड़न की डैड को डियर सारी पैसे मिनेंगे, ये डिन एड़न की दोस्त को काफी पसंद आई, वो लेने के लिए तयार हुचाती है, लेकिन एड़न के हैत करके वीडियो देखने लगती है, जिसमें उन्होंने देखा कि मज़ी मज़ी में श्राउड ने अपनी गाड़ी को उस लिड़की में मार दिया, उस विचारी की मौकी पर ही वो थो गई थी, जिसके बाद तीनों दोस्तों ने उसकी लाश को नदी में पहंग दिया, ये द अपनी डेट और दोस्त को एक गाड़ी में पाती है, और देखती है कि श्राउड हमें भी उस नदी के पास ले जा रहा है, श्राउड उसी बताता है कि मैंने ये प्लैन बनाया है कि मैं तुम तीनों को अब गाड़ी समीद नदी में भैंग दूगा, ताकि पोलिस को ये ल लाश को भी तो टिखाने लगाना है ना, तो इसे भी गाड़ी में रख दो, उसने ऐसा है किया, वो अपनी दोस्त की लाश को भी गाड़ी में रख दीता है, और क्योंकि श्राउड कोई सबोत रखना नहीं चाहता था, इसलिए वो पीछे से आकर अपनी दोस्त पर हमला कर कि उसे भी मार देता है, उसकी लाश को भी फिर गाड़ी में रख दिया, ये लोग अब गाड़ी को स्टार्ट करके नदी में दखील दीती है, ता कि सारे लोग मारे जाएं, कुछ दिर की बार दिखाया गया कि एडन और उसकी दोस्त किसी तरहा बच गई है, जबकि एडन कि डेड मारे गे थी, हलांकि उसकी दोस्त काफी मना भी करती है, लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती, आगे बढ़ जाती है, जबकि उसकी दोस्त फोन करने चली जाती है, ता कि मदद के लिए फुलिस को बुला सकी, और अबिटन चुपकी से उनकी घरमी घुस जाती है, जह श्राउट की डेड खबरें देख रही थी, उसी एकसिडेंट की खबर चल रही थी, जो और लोगों का कल रात इसी फैमली ने किया, पर यहां यह बताया जा रहा था, कि नदी से पांच नहीं बस तीन ही लाशे मिली हैं, जो सुनकर उसकी डेड सोच में पढ़ गई, कि दो लड़ना उसे काफी अच्छी से आता था, वो एडन को पहली काफी पीटती है, पर उसका गला दबाकर मारने की कोशिश करती है, लेकिन यहां एडन बड़ी चलाकी सी उसी बाट डब में फैंग दीती है, फिवर ड्रायर भी चलाकर पानी में छोड दीती है, इससे श्राउ उठाकर अंदर गया, तो अपनी मौम डेट की लाश को देखता है, और यहां उसकी आँखी खुली की खुली रह गी, वो काफी इरानों परेशान रह जाता है, घबराता हुआ, जो बाहिर आया, तो एडन को देखता है, जो उन्हें की गाड़ी में बैटी हुई थी, उसे श्राउड गोली से मारने जाता है, लेकिन वो पे नहीं, गाड़ी उसे टकराकर नीचे कुचन देती है, जिससे वो काफी जखमी हो गया, उसकी हालत काफी खराब हो गई, तब उसकी गन उठाकर एडन उसे मारने की कोशिश करती है, पर यह उसी नहीं हो पाता, रोते उसका शुकरिया दा करती है कि तुमने मेरी जान बचाई, और फिर तबी इन दोनों को बचाने के लिए यहाँ पुलिस और रेस्क्यू टीम भी आ जाती है, जो और कोई नहीं बलकि एडन की दोस्त लाई थी, उसे फोन मिल गया था, जिसकी मदल सी, वो पुलिस को यहाँ बुलाने में कामयाब रहे, और अब पुलिस दोनों को सही सिनामत बचा लेती है, पर इस सबने बीचारे इडन के डेड मारे गे, जबकि वो फैमली और शुराउड की दोस्तों को अपने गलत कामों का सबक मिल गया, उन्होंने एक लड़की के साथ गलत किया था, जिसकी साथ ही इस फिल्म टी कहानी भी यही बरखरत मजाती है।